नमस्कार दोस्तों, मैं अर्श वावड़ा आपका स्वागत करता हूँ हमारे Wolf Trade चैनल में। तो shiba inu की एक बड़ी अपडेट आ रही है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। इसी के साथ अगर हम बात करें लार्ज कैप्स की, तो लार्ज कैप्स सभी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। जब ऑल्ट कॉइन्स नहीं बढ़ रहे थे, सिर्फ बीटीसी ही बढ़ रहा था, तब मैंने आपको बताया था कि पहले लार्ज कैप्स बढ़ेंगे, फिर मिड कैप्स और आखिर में जितने भी लो कैप्स हैं वो सभी कॉइन्स बढ़ने वाले हैं। आप देख सकते हैं जिसमें इथेरियम, बीएनबी, Solana, Avalanche ये सभी बढ़ रहे हैं। कार्डानो में अभी थोड़ा सा वक्त बाकी है। इसके अलावा अगर हम पोलका डॉट की बात करें तो हर एक कॉइन बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बहुत अच्छा प्रॉफिट दे रहा है। इसके साथ एक बहुत बड़ी न्यूज़ जुड़ी है, वो है इंफ्रास्ट्रक्चर बिल की, जिसपे क्रिप्टो टैक्सेस का जो प्रोविज़न है वो यूएस प्रेसिडेंट को सेंड कर दिया गया इंफ्रास्ट्रक्चर बिल, और अगर ये पास होता है तो इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है बीटीसी के ऊपर। तो ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। अगर आपको और काइंड्स के अपडेट चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ सकते हैं at the rate Wolf Trade official. Link आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ हमेशा जुड़े रहना। इसी के साथ अगर हम बात करें shiba inu की, तो सबसे बड़ी चीज़ जो मैं अभी नोटिस कर पा रहा हूँ वो है कि shiba swap के ऊपर अगर आप इसका टीवीएल देखोगे तो ये 550 मिलियन डॉलर से ऊपर जा चुका है, जो एक टाइम पे 250-300 मिलियन डॉलर पर था, जिसकी वजह से ये स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट बन चुका है और ये टारगेट कर रहा है 1 बिलियन डॉलर को। यही कारण है कि इसके जो इकोसिस्टम के कॉइन्स हैं, लीश की बात करें तो वो अभी बत्तीस सौ डॉलर प्लस चल रहा है और ये प्राइस एक्चुअल में आज से करीब 5-6 महीने पहले था। इससे पहले ये 1200-1300 डॉलर तक भी गया था। तब मैंने आपको कहा था कि आप इसके इकोसिस्टम कॉइन्स पर भी फोकस रखें, इस पर भी आप बाइंग कर सकते हैं। और बोन की बात करें तो बोन अभी तीन डॉलर के आसपास है और ये ऐसा कॉइन है जो अभी दस डॉलर तक की रैली ले सकता है। तो इसके इकोसिस्टम के कॉइन्स हमेशा आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देने वाले हैं। इसके पीछे रीज़न ये है कि आप यहाँ अगर देखोगे तो एफ टी एक्स जो एक्सचेंज है, जो बहुत बड़ा एक्सचेंज है, जिसका कॉइन एफ टी टी है, तो उन्होंने अभी तीनों कॉइन्स को लिस्ट कर दिया है, जिसमें Shib, लीश और बोन तीनों आते हैं। तो तीनों की ट्रेडिंग अभी लगातार चल रही है वहाँ पे। एंड सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने आपके साथ कल के दिन भी शेयर करी थी, तो एक्चुअल में क्या है कि shiba inu एन वाई सी में एक्सेप्ट किया जा रहा है, यानी कि न्यूयॉर्क में वहाँ यूज़ किया जा रहा है, इवन फॉर पेमेंट्स या फिर बाइंग एंड सेलिंग के लिए भी यूज़ किया जा रहा है। अगला जो अपडेट हमें मिलने वाला है वो रॉबिन हुड का ही मिलेगा, क्योंकि लगभग सभी एक्सचेंजेस के ऊपर shiba inu लिस्ट किया जा चुका है, सिर्फ अभी रॉबिन हुड बचा है। हम इसके प्राइस की बात करें तो अभी प्राइस भी इसका थोड़ा कम चल रहा है, क्योंकि एक्चुअल में यहाँ से 3 गुना 4 गुना तक का प्रॉफिट दोबारा से दे सकता है। आप यहाँ देख सकते हैं shiba inu का अगर हम देखें या इसका आर एस आई तो ये मिड में चल रहा है। तो मिड में जब भी चलता है तो यहाँ से पॉसिबिलिटीज़ दोनों बन जाती हैं। लेकिन अगर हम इसका ट्रायंगल देखते हैं तो ये ट्रायंगल असेंडिंग फॉर्म हो रहा है, तो यहाँ से ऊपर को ब्रेकआउट फिर से पॉसिबल है और ये अपना जो एग्जिस्टिंग ऑल टाइम हाई है उसकी तरफ बढ़ने की कोशिश करेगा। कल के टारगेट्स जो मैंने आपको बताए थे वो अभी एग्जैक्टली मीट नहीं हुए हैं। एक्चुअल में यहाँ अगर ये पैंसठ सौ तक पहुँचता है, यानी कि चार जीरो के बाद पैंसठ सौ, तो उसके बाद ये अपने ऑल टाइम हाई की तरफ बढ़ेगा। फिर ये जाएगा करीब पचहत्तर सौ, आठ हज़ार और दस हज़ार से पार करता हुआ अपना न्यू ऑल टाइम हाई बनाएगा। यानी कि एक पैसा तो ऑलरेडी बना ही चुका है, एक पैसे के बाद हमें हो सकता है कि पचास पैसे या एक रुपये भी मिल सकता है shiba inu.
तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो अभी से लाइक कर दो और हमारे चैनल Wolf Trade को भी सब्सक्राइब कर दो ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशंस इसी तरीके से मिलते रहे। अभी हम बढ़ते हैं बीटीसी की तरफ। तो एक्चुअल में बिटकॉइन के ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ सकता है इस चीज़ का। अगर यहाँ क्रिप्टो टैक्सेस लगते हैं तो बहुत ज़्यादा प्राइस डंप में जा सकता है। लेकिन एक बड़ी अपडेट यह है कि बिटकॉइन का जो टैप रूट अपग्रेड है वो जल्द ही आ सकता है और नवंबर महीने के अंदर पॉसिबिलिटी है। यहाँ एक दो इवेंट्स आपस में क्लैश करने वाले हैं, लेकिन पॉसिबिलिटी ये है कि बीटीसी का प्राइस अभी पचहत्तर हज़ार डॉलर से लेकर एक लाख डॉलर तक हमें 2022 तक देखने को मिल सकता है। एंड यही सबसे बड़ी चीज़ है बिटकॉइन की। एंड अभी अगर हम बात करें ऑल्ट कॉइन्स की तो कुछ ऐसे ऑल्ट कॉइन्स हैं जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, जिनमें आप एक अच्छा प्रॉफिट अवश्य रूप से ले सकते हैं। अगर हम बात करें पोल्का डॉट की तो यहाँ आप ऑप्शंस में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर हम बात करें सोलाना की तो सोलाना की अगर हम सेल्स की बात करें, एनएफटीज़ की सेल्स 500 मिलियन तक पहुंच चुकी हैं। यही कारण है कि सोलाना का प्राइस भी ढाई सौ डॉलर से ऊपर गया, आज दो सौ साठ डॉलर के आसपास चल रहा है। सबसे बड़ी अपडेट जो है वो सीआरवी की है, यानी कि कर्व कॉइन, कर्व दाव टोकन। तो ये अभी चल रहा है करीब चार डॉलर के आसपास और इसका जो टीवीएल है वो 20 बिलियन डॉलर क्रॉस कर चुका है, जिसमें इथेरियम 17.75 बिलियन का है, एवलांच 725 मिलियन और आर्बिट्रम 642 मिलियन डॉलर है। एंड मुझे थोड़ी पॉसिबिलिटी है आर्बिट्रम भी इथेरियम के लिए काम करता है, आने वाले दिनों में आर्बिट्रम भी लिस्ट हो सकता है कुछ एक्सचेंजेस के ऊपर। एक और बड़ी अपडेट ये है कि जो कॉइनबेस एक्सचेंज है उसके ऊपर जो एक्चुअल में टोटल बीटीसी थे उसमें बीस हज़ार कम हो चुके हैं। इसका मतलब ये भी है कि बीटीसी को होल्ड किया जा रहा है कहीं ना कहीं, जिसका मतलब ये भी है कि बीटीसी में जब ज़्यादा विश्वास रहता है वेल्स को या फिर बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को, वो इसको कहीं होल्ड करके रखते हैं क्योंकि इसका प्राइस डेफिनेटली इंक्रीज होने वाला है। एंड एक चीज़ ध्यान रखना, एवलांच बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। एवलांच में हमेशा अपनी कुछ ना कुछ होल्डिंग्स रखना, फ्यूचर्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो वहाँ ज़रूर आप ट्रेड लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ एवलांच के ऊपर कई सारे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो बिल्ड किए जाएंगे, जो शिफ्ट हो रहे हैं इथेरियम से अभी एवलांच के ऊपर। तो करंटली मैंने आपको कुछ शॉर्टकट्स बताए। इथेरियम की बात करें, इसी के साथ बीएनबी, सोलाना और अगर हम बात करें पोल्का डॉट की या फिर टेरा की, एवलांच की, तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट हैं। एक कॉइन और है लाइट कॉइन। तो लाइट कॉइन जिस तरीके से पहले परफॉर्म कर रहा था करीब तीन सौ, साढ़े तीन सौ डॉलर, चार सौ डॉलर तक पहुंच सकता है। अभी ये बहुत अंडर वैल्यूड है, तो एलटीसी में भी आप कुछ ना कुछ बाइंग कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें बीटीसी की, तो बीटीसी अभी बहुत लंबे समय से बासठ हज़ार डॉलर के आसपास है। तो एक्चुअल में यहाँ इसको बहुत बड़ा रेजिस्टेंस फेस करना पड़ रहा है जो करीब चौंसठ हज़ार डॉलर के आसपास है। और यही अगर रेजिस्टेंस इतना स्ट्रॉन्ग रहेगा तो नीचे बीटीसी पचपन हज़ार से लेकर साठ हज़ार डॉलर के बीच रह सकता है और वहाँ तक गिरने की संभावना है। लेकिन ऑल्ट कॉइन्स अभी भी हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट देने के लिए रेडी हैं।
तो आपके पास इस वक्त कौन सा बेस्ट मीम कॉइन है ये कृपया नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। ट्विटर के ऊपर जाना, ट्विटर का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ हमारा एक बहुत बड़ा giveaway चल रहा है जिसमें हंड्रेड डॉलर ईच दिए जाएंगे सभी विनर्स को। तो आप उसमें पार्टिसिपेट ज़रूर करना क्योंकि उसके जो टास्क है बहुत ही छोटे हैं, सिर्फ लाइक शेयर, सिर्फ इतना सा टास्क है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। बाकी अपडेट्स आपको हमारे टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएंगे एट द रेट वॉलफेड ऑफिशियल, और हमारे चैनल के साथ हमेशा जुड़े रहें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आप तक सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच रहे। धन्यवाद।